सभी विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनंदन। प्रिय विद्यार्थियों, बात करते हैं लेटेस्ट syllabus की। राजनीति विज्ञान के दोनों पेपर जो है आपके B A second year के, उनके दोनों पेपर का आपका syllabus क्या रहेगा, इसमें हमें किस तरह तैयारी करनी है, कितने पार्ट हम पढ़ेंगे तो पूरे नंबर आ सकते हैं, और जैसे इकाई वार विभाजन है तो उनमें से हमें कौन से पार्ट जो है हमारे लिए टफ रहते हैं, कौन से पार्ट हमारे लिए सरल रहते हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे। और हमारा जो syllabus है उस syllabus के अकॉर्डिंग हमें कैसे पढ़ना है, उन सभी की जानकारी के साथ आज हम इस syllabus का विश्लेषणात्मक अध्ययन करेंगे। और syllabus जो आपके लिए कौन कौन सा रहने वाला है, दोनों पेपर जो है आपके क्या उनके नाम हैं और किस प्रकार उनके पार्ट है। तो आइए, सबसे बड़ी बात होती है कि हमारे लिए पाठ्यक्रम की जानकारी बहुत जरूरी होती है, और वो पाठ्यक्रम की यदि हमें जानकारी होती है तो पाठ्यक्रम की जानकारी से क्या होता है कि हम जो है वो आराम से यानी हमारे लिए अच्छे रणनीति बना सकते हैं कि हमें इस तरह पढ़ना है। तो आइए देखते हैं, राजनीति विज्ञान का जो पाठ्यक्रम है वो लगभग राजस्थान के सभी विश्वविद्यालयों में समान है। तो देखिए, सबसे पहली बात यह है कि तीन घंटे का पेपर होगा। अब जो है इस बार वाली बात नहीं है, दो हज़ार बाईस वाली बात नहीं रहेगी, क्योंकि पेपर है वो पुराने मॉडल से आएंगे, यानी पुराने जो पैटर्न था उसके हिसाब से। दो पेपर होते हैं आपके, प्रत्येक पेपर सौ अंक का होता है, यानी राजनीति विज्ञान की दो सौ अंकों की परीक्षा होती है जिसके दो पेपर होते हैं। समझ गए आप। न्यूनतम उत्तीर्णांक छत्तीस प्रतिशत होते हैं। छत्तीस प्रतिशत का अर्थ है कि एक पेपर में छत्तीस नंबर, तो दोनों पेपर में आपके बेहतर नंबर आने चाहिए। सौ सौ नंबर, सौ में से छत्तीस छत्तीस नंबर आने चाहिए। अब जैसे मान लो बात करें, तीन घंटे का पेपर हो गया, दो पेपर हो गए, पेपरों के नाम क्या है वो भी हम अभी पढ़ लेंगे। प्रश्न आपके किस प्रकार आते हैं, दोनों पेपरों में प्रश्न जो है वो समान रूप से आते हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ। तीन खंड होंगे आपके, जिसमें ए, बी और सी तीन खंडों में विभाजित होगा। एक खंड जो होगा वो कंपलसरी होगा, यानी अनिवार्य होगा। एक खंड के दस प्रश्न आएंगे। कितने प्रश्न आएंगे? दस प्रश्न आएंगे। प्रत्येक प्रश्न दो अंक का होगा और यानी पूरा खंड है वो बीस अंकों का होगा, यानी इसको पूरा करना अनिवार्य है। ये जो छोटे प्रश्न होते हैं ना अपने अति लघु उत्तरात्मक वाले, तो यूं कह सकते हैं कि अपने जो जैसे अभी अपने जो खंड इकाई वाला जो फर्स्ट पेपर है उसके लगभग चालीस पचास प्रश्न हमने डाले हैं फर्स्ट इकाई के, तो वो प्रश्न बहुत अधिक महत्वपूर्ण है, यानी बीस अंकों के प्रश्न है वो उस तरह के आते हैं। दूसरा खंड बी होता है जिसमें पांच प्रश्न आते हैं, प्रत्येक अंक प्रत्येक प्रश्न वो चार अंक का होता है और ये भी बीस अंकों का होता है, और यह भी क्या होता है, कंपलसरी होता है, इसको भी करना कंपलसरी होता है। तो इसमें क्या होता है कि कई बार क्या होता है, कई यूनिवर्सिटीज में ऑप्शन दे दिए जाते हैं, जैसे अथवा में देख करके इस प्रकार के दस प्रश्न भी किए जा सकते हैं। कई यूनिवर्सिटीज में है, कईयों में नहीं है, तो वो अलग बात है। लेकिन बात यह है कि खंड जो बे है वो बीस अंकों का ही होना है सभी सभी के लिए, और चार चार अंक के जो प्रश्न आने हैं, पांच प्रश्न आपको इसमें से करने होते हैं।
खंड सी होता है उसमें तीन प्रश्न करने होते हैं और वो साठ अंकों के होते हैं। अब ये खंड सी जो होता है ना, इस खंड में सी में ए, बी और सी तीनों इकाइयों में से प्रश्न आते हैं और कितने कितने प्रश्न आते हैं, दो दो प्रश्न के हिसाब से छह प्रश्न आते हैं। आंतरिक विकल्प होता है, प्रश्न तो तीन ही होते हैं, प्रश्न तो तीन ही होते हैं। जैसे मान लो दस प्रश्न वो हो गए, पांच प्रश्न पंद्रह, यानी यहां से लेकर के सोलह, सत्रह, अठारह, यानी प्रश्न तो अठारह ही होते हैं, लेकिन सोलहवां प्रश्न एक आ गया, उसके बाद अथवा में और आ गया, सत्रहवां प्रश्न एक और एक, यानी एक प्रश्न, उसके बाद अथवा में सत्रह में भी अथवा, अठारह में भी अथवा, इस प्रकार ये प्रश्न जो है छह होते हैं और ए बी सी तीनों खंडों में से होते हैं। तो अब देखिए कितनी अच्छी बात है अपने लिए, यदि हम खंड दो खंड की तैयारी करते हैं, अच्छी तैयारी कर लेते हैं, दो खंड की दो खंड की अच्छी तैयारी कर लेते हैं तो हमारा जो नाइन्टी परसेंट जो syllabus है वो कवर हो जाता है। कैसे कवर हो जाता है इसके बारे में भी हम बात करेंगे अभी, कि जैसे मान लो हम कितने खंड तैयार करें ताकि हमारे लिए अच्छा हो। पहले हम पेपर को देख लेते हैं। पेपर जो है आपके बीए फर्स्ट ईयर का, बीए सेकंड ईयर का, सॉरी बीए सेकंड ईयर, इसके लिए पॉलिटिकल साइंस का पहला पेपर जो है वो होता है विश्व के संविधानों का तुलनात्मक अध्ययन या तुलनात्मक राजनीति भी कई जगह लिखा हुआ है। कई जो यूनिवर्सिटीज है उनमें तुलनात्मक राजनीति भी लिखते हैं। तो बात वही है, इसकी इकाइयां तीन होगी, वो मैंने आपको बताई दी। अब देखो इसमें फर्स्ट इकाई जो है उसमें तुलनात्मक राजनीति है। तुलनात्मक राजनीति का अर्थ, प्रकृति, क्षेत्र और उपयोगिता, तुलनात्मक राजनीति का विकास और प्रमुख सीमा चिन्ह, ये जो है आएंगे तुलनात्मक राजनीति। पहला हमारा जो पॉइंट होगा तुलनात्मक राजनीति होगा, इकाई फर्स्ट की बात है। दूसरा हमारा पॉइंट होगा तुलनात्मक पद्धति, दूसरा जो पार्ट है वो हमारा तुलनात्मक पद्धति से होगा। इसके बाद देखिए संविधान के प्रकार एवं सामाजिक आर्थिक आधार, यूनाइटेड किंगडम की संसदीय तथा एकात्मक सरकार, यानी जैसे ब्रिटेन ब्रिटेन की सरकार, इसके अलावा अमेरिका की सरकार यानी अध्यक्षात्मक और संघात्मक सरकार क्या है, स्विट्जरलैंड की सरकार जिसमें प्रत्यक्ष सहभागिता होती है, फ्रांस की संसदीय और अध्यक्षात्मक सरकार, चीन में जनवादी लोकतंत्र के विशेष संदर्भ सहित पांच संविधानों की प्रमुख विशेषता। तो बात यह है कि ब्रिटेन के संविधान की विशेषताएं, हमें इसमें क्या चीज पढ़नी है, एक तो विशेषताएं ब्रिटेन का संविधान, इसके अलावा अमेरिका का संविधान, स्विट्जरलैंड का संविधान, चीन का संविधान, ये हमें जो है इनकी विशेषताएं पढ़नी है। ठीक, दूसरी बात इकाई सेकंड में सरकार की संरचनाएं क्या होती है, कार्यपालिका, उसका संगठन और कार्य क्या है, राजा, मंत्री, प्रधानमंत्री यूनाइटेड किंगडम के, यानी जो ब्रिटेन के राजा, मंत्री, प्रधानमंत्री, इनके बारे में, राष्ट्रपति यू एस ए का जो राष्ट्रपति का चुनाव के कैसे होता है, किस प्रकार उनकी प्रक्रिया होती है, कितने साल का कार्यकाल होता है, क्या उनके अधिकार होते हैं, उनके जैसे यू एस ए, फ्रांस और चीन, इन तीनों के पढ़ने हैं, यानी अमेरिका, फ्रांस और चीन। संघीय परिषद पढ़नी है स्विट्जरलैंड। तो कहने का अर्थ है कि यू के में तो राजा, मंत्री, प्रधानमंत्री, यू के का संविधान पूरा पढ़ना है, इसका अर्थ है कि, और इसका अलावा यू एस ए का संविधान पूरा पढ़ना है, चाइना का संविधान पूरा पढ़ना है, स्विट्जरलैंड का संविधान पूरा पढ़ना है। इसके अलावा स्विट्जरलैंड के संविधान की विधायिका, विधायिका क्या है, बात यह है कि जैसे मान लो ये पूरा डिटेल में बताया गया कि हमें विधायिका पढ़नी है, तो विधायिका किस किस की, सभी की, यू के और फ्रांस की, यू एस ए की जो कांग्रेस है, संघीय सभा है स्विट्जरलैंड की, और चीन की राष्ट्रीय जनसभा है, उनके बारे में पढ़ना है। इसके अलावा न्यायपालिका संगठन और कार्य, वही न्यायपालिका संगठन और कार्य भी कहाँ कहाँ के पढ़ने हैं, अमेरिका, ब्रिटेन और इसके अलावा आपके चाइना, स्विट्जरलैंड, इनके और फ्रांस, इनके न्यायिक संगठन के कार्य, विशेषताएं, संरचनाएं भी पढ़नी। तो यूं कह सकते हैं कि हमें जो है सेकंड इकाई जो है हमारे लिए थोड़ी सी टफ रहेगी। वैसे फर्स्ट इकाई अपने हो गई है, फर्स्ट इकाई तक हमने syllabus कर लिया है। अब सेकंड इकाई में हम चल रहे हैं, सेकंड इकाई में हम चल रहे हैं। सेकंड इकाई में और क्या है, देखिए न्यायिक व्यवस्था है, संघीय न्यायपालिका पढ़नी है यू एस ए की, प्रशासकीय विधि तथा प्रशासकीय न्यायालय फ्रांस की, संघीय न्यायाधिकरण। बात यह कि न्याय व्यवस्था पढ़नी है, न्याय व्यवस्था कहाँ कहाँ की पढ़नी है, न्याय व्यवस्था यानी जैसे ब्रिटेन और चीन की, न्याय व्यवस्था हमें अमेरिका की, न्याय व्यवस्था हमें फ्रांस की, न्याय व्यवस्था हमें स्विट्जरलैंड। यानी ये पांच जो संविधान है, इन पांचों संविधानों की प्रत्येक विशेषताओं को पढ़ना है। खंड बे तक आ गए। खंड से में क्या है, थोड़ा सा टफ है, आप ध्यान दीजिएगा। खंड से में हमें क्या पढ़ना है, देखिए राजनीतिक गत्यात्मकता पॉइंट है, दलीय व्यवस्था, दलीय व्यवस्था कहाँ की, ब्रिटेन, यू एस ए, फ्रांस, स्विट्जरलैंड और चीन, वही पांच देश हैं, पांचों देशों की दलीय व्यवस्था पढ़नी है। और दबाव समूह पढ़ना है हमें यू के और यू एस ए का, यू के यानी ब्रिटेन और अमेरिका के दबाव समूह जो एक पॉइंट है, बिंदु है, वो भी हमें पढ़ना है। तो इतना ये इकाइयों में विभाजित है। हमारे लिए ये इकाई बहुत, जैसे थर्ड इकाई जो है वो छोटी है, फर्स्ट इकाई भी छोटी है, ये दोनों इकाइयां बहुत छोटी छोटी है, फर्स्ट इकाई और थर्ड इकाई छोटी है। सेकंड इकाई जो है इसको हमें चयनात्मक करनी होगी, यानी इसमें जो हमें अच्छे जो होंगे वही हम करेंगे। तो अब इकाई सेकंड में हम चल रहे हैं, जो पार्ट आपके लिए अपलोड होते हैं तो आप तुरंत उसको देख लीजिएगा। ये तो फर्स्ट पेपर था। अब सेकंड पेपर देखिए, सेकंड पेपर आपके पेपर है, उसका नाम है भारतीय राजनीतिक व्यवस्था, और ये सभी संविधानों में सभी जो विश्वविद्यालय हैं उनमें सब में यही है भारतीय राजनीतिक व्यवस्था। राजनीतिक व्यवस्था का वही सिस्टम है आपके जो मैंने प्रश्नों का बताया वही है। अब जो हमें हमारे लिए जो इकाई फर्स्ट है, फर्स्ट इकाई में देखिए, फर्स्ट इकाई में संविधानों की, संविधान की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि पढ़नी जो हमने पढ़ ली है। राष्ट्रीय आंदोलन की प्रमुख धाराएं पढ़नी जैसे उदारवादी, अतिवादी, गांधीवादी, क्रांतिकारी, संवैधानिक विकास, भारत परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ, भारत परिषद अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस और द्वैध शासन के विशेष संदर्भ में भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस, प्रांतीय सहायता के संदर्भ में संविधान निर्मात्री सभा ये हमने पढ़ ली, उद्घाटन उद्घाटन संगठन उद्भव संगठन संचालनकारी, भारतीय संविधान की प्रमुख विशेषताएं ये हमें पढ़नी है। भारतीय संविधान में संशोधन की प्रक्रिया ये पढ़ना है। विचारात्मक तत्व यानी फर्स्ट इकाई में जो है हम ये चीज पढ़ रहे हैं। उद्देशिका ये हमने पढ़ ली है। मौलिक अधिकार हमने पढ़े नहीं है, मौलिक अधिकार पढ़ने हैं। नीति निर्देशक तत्व पढ़ने हैं, मौलिक कर्तव्य पढ़ने हैं, पंथ निरपेक्षता पढ़ने हैं। ये जो चारों पांचों चार पांच जो टॉपिक है इनके लगभग पांच वीडियो और आएंगे आपके, तो इकाई फर्स्ट है वो क्लियर हो जाएगी। हमारे सेकंड इकाई में हमारे लिए क्या है देखिए, सेकंड इकाई में है संघीय और राज्य सरकार, दूसरा है राष्ट्रपति, राष्ट्रपति का निर्वाचन, पदस्थिति, राष्ट्रपति की शक्तियां, मंत्रिपरिषद, प्रधानमंत्री, पदस्थिति की भूमिका, ये चीजें संघीय सरकार के बारे में पढ़ना है। संसद, संसद के बारे में लोकसभा, राज्यसभा के का संगठन, शक्तियां, उनके कार्य संचालन के बारे में पढ़ना है। उच्चतम न्यायालय के बारे में पढ़ना है, उच्चतम न्यायालय के क्षेत्राधिकार क्या है, संगठन क्या है, न्यायिक पुनरावलोकन क्या है, न्यायिक सक्रियता क्या है, संसद और उच्चतम न्यायालय के बीच सर्वोच्चता का जो द्वंद्व है वो हमें पढ़ना है। राज्य सरकार के बारे में पढ़ना है, राज्य सरकार के बारे में हमें जैसे राज्यपाल, राज्यपाल का चुनाव कैसे होता है, मंत्रिपरिषद, मुख्यमंत्री, राज्य की विधायिका, इन सभी के बारे में हमें पढ़ना है। हमारा जो है इसके अलावा हमें संघीय व्यवस्था पढ़नी है। दूसरी इकाई में संघीय व्यवस्था की प्रकृति और आवश्यकता, केंद्र राज्य संबंध और तनाव के क्षेत्र और स्वायत्तता की मांग, ये बिंदु है आपके सेकंड इकाई में। किसमें है? सेकंड इकाई में है। थर्ड इकाई में है आपके एक तो है मोबिलिटी, गत्यात्मकता, दलीय व्यवस्था, राजनीतिक दल, राष्ट्रीय क्षेत्रीय चुनाव आयोग, राष्ट्रीय तथा क्षेत्रीय चुनाव आयोग, चुनाव सुधार, मतदान व्यवहार। दो हज़ार चौदह के लोकसभा चुनाव के संदर्भ में दो हज़ार चौदह का लोकसभा चुनाव हुआ, उसको भी हमें ध्यान में रख करके पढ़ना है। राजनीतिक व्यवस्था के निर्धारक तत्व पढ़ने हैं, कौन कौन से? आर्थिक, आर्थिक वर्ग तथा गरीबी, समाजशास्त्रीय, जाति, धर्म, क्षेत्र, भाषा, लिंग, आतंकवाद, राजनीतिक, राजनीतिक दल और दबाव समूह, ये चीजें हमें थर्ड इकाई में पढ़नी। थर्ड इकाई इसकी भी ज्यादा लंबी नहीं है, इसकी भी छोटी है और ज्यादातर क्या होते हैं कि प्रश्न इसी तरह के आते हैं। तो मैं ये समझता हूं कि आप अब कैसे करेंगे, यानी इसको हम अब हमारा जो टाइम टेबल है या यूं कह सकते हैं हमारा जो syllabus है, इस syllabus को हम किस प्रकार विभाजित करें कि हमारे लिए ये हो जाए। तो यानी हमारे लिए हमने देखा कि फर्स्ट इकाई और थर्ड इकाई दोनों इकाइयां छोटी है और सेकंड इकाई में थोड़े से थोड़ी लेंदी है, तो लेंदी इकाई है उसमें से तो मैं आपको छांट के दे दूंगा कि ये ये पार्ट हमें पढ़ने हैं। फर्स्ट इकाई और थर्ड इकाई, इसका हमें अच्छी तरह से अध्ययन करना है। फर्स्ट इकाई हमने लगभग दोनों पेपर्स की कवर कर चुके हैं और उसके एक के तो आपके प्रश्न भी आ चुके हैं और सेकंड के प्रश्न आने वाले हैं। सेकंड का यानी जैसे भारतीय राज व्यवस्था जो सेकंड पेपर है उसके तो प्रश्न आ गए हैं, लेकिन ये जो पहला है तुलनात्मक संविधानों का अध्ययन है या तुलनात्मक राजनीति है, इसका जो वीडियो है वो जल्दी आने वाला है। फर्स्ट इकाई के जो कौन कौन से प्रश्न है वो महत्वपूर्ण बनते हैं, वो आप देखिएगा। बड़ी बात तो ये है कि जो भी पार्ट अपलोड होते हैं, लेसन अपलोड होते हैं, उन लेसन्स को आपको पढ़ना चाहिए। लेसन्स को आपको पढ़ना जरूरी है। आप टेलीग्राम चैनल पर भी आप यानी ऐड हो जाइए, क्योंकि टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो अपडेट किया हुआ है। वहां पर जब आप जाएंगे तो टेलीग्राम के लिंक पर आप अपडेट हो जाएंगे, वहां अपडेट हो जाएंगे तो टेलीग्राम चैनल पर जो है हर एक चीज डालते रहते हैं और आपके लिए हर चीज जो है अपडेट होती रहती है, तो वहां भी आप जाकर के ऐड हो जाइए। मैं समझता हूं कि आज राजनीति विज्ञान का आप समझ चुके हैं। राजनीति विज्ञान के अलावा यानी जो है अब जल्दी ही आपके लिए हिंदी और इसके अलावा आपके यानी जैसे ज्योग्राफी, इसके अलावा आपके हिस्ट्री, इसके अलावा जितने भी जो सब्जेक्ट हैं वो लगभग जितने सब्जेक्ट मैं पढ़ाता हूं वो सारे सब्जेक्ट का syllabus आपको जरूर पहले बताऊंगा कि आपके लिए syllabus जरूरी है। तो syllabus का यदि हमें ज्ञान होता है तो हम अच्छी तरह से तैयारी कर लेते हैं। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।